जाहिंद जाकबड़ी दोस्तों मैं कबड़ी कोच गुर्देव रूहल आप सभी दोस्तों को सुवागत करता हूँ आपके अपने परिवार कबड़ी 107 पर तो आज फिर एक प्रोकबड़ी खिलाड़ी से इंडिया लेवल के खिलाड़ी से आपको रूबरू करवाएंगे तो सबसे पहले राहूल भाई सभी खिलाड़ी को दर्शकों को एक बरजाएं जुरूर बोल दे हैं जैहिन भाईयों कैसे हो आप सब तो सबसे पहले आपका पूरा प्रिच्छे जो है आपका गाउं का नाम आपके तैसिल का जीला का नाम और आपके राज्या का नाम हमारे खिदाडियों को बता हुए कि मैं भाई डिस्ट्रिक बिजनोर का हूं गाउं जुलाल पछोज्या है और इस्टेट उत्तर परदेश तो सबसे पहले को मुन सा कवेस्वन होता है कि अपने कभ की और कैसे कि कभड़ी की सुरुआ जैसे कि गाउं में पहले लगवाध दो तीन गेम होते दिगाव में खेले हैं पिर अपन जॉव बारे में देखने लगे और बाद में 2011 से मैंने पूरा अपना केरियर बना लिए और उसमें जबसे प्रयास करता रहा तो सब्सक्राइब तो आपने किसी साही में विशाइदे कोचिंग लिए येस मैं 2009 में साही गांदी नेकर गुजरात में बढ़ती हुआ जहां पर मैं एक और के वेस्पे महां पर सेलेक्ट हुआ था उसके बाद में रहां रेडर मिला रेडर भी जब बना जब कि मुझे वहां डिफेंस में जग रेडिंग करते करते मेरा फोकस पी रेडिंग के उपर आगे कि रेडर ज्यादा अच्छा रहता है तो आपकी हाइट जो एक रेडर की थी लेकिन आप मतलब स्टाइम आप डिफेंस करते थे तो जब आप गंदी नगर में गई गुजरात साही में आप गई तो वहां तक आ यह नैश्नल टीमें मिमिशाट बहुत काफी कम रेडरे आसी दॉन तरफ से रेडि करते और आप यह वीटीम हो किसी भी छेतर में कहीं पी उनकी दोनों सब्सक्राइट कभी बरावर नहीं होतीया कोई न कोई वीक पांइन होता है और आप जब बोथ साइट से रेडिंग कर करते हैं तो उसके कई ना कहीं कोई ना कोई डिफेंस लूज को तो यह जो नए खिलाड़िया उनको उनके लिए बहुत जुरूरी बात है कि जो रेडर दोनों साइट से एक साइड से काफी कठीन है पॉइंट निकाला तो सैकिंड जो साइड आप उस साइड से आप से परोगोबड़ी पहले सीजन से था दोजाइब चोदा सबसे कबड़ी स्टार्ट हुई ती मैं तेल कुटाइटन समय इसे फिर उसके बाद मैं कैप्टन रहा हुआ का फिट आई मैं चैजन तरह प्रोगोबड़ी तब से आरे हैं मैं कंट्यूनी खेल रहा हुआ पहले सीज मैं चोड़ी तो उसके बाद प्रोगोबड़ी हुई फिर नेसल टीम माया नेसल टीम के जाने के बाद एर इंडिया में गया तो और टॉनमेंट खेले वहां से मेरा पैचान हुई कि हाँ कोई राहुल चौदरी है तो पोस्टर बोए के नाम से आप काफी टाइम मसूर रही और अब हैं पॉस्टर बोए के नाम से जाना जाता एक टाइग नाम आपको दिया गया है टाइग लाइन आपको मिलीया कि पोस्टर बोए राहुल चोदरी तो इस नाम से आप कितना संटूस्टोर का लगता आपको इस नाम तो इस्टाइब ड़के तो मुझे नहीं पता क् प्रो कबड़ी के आने के वाद तो कबड़ी का स्टेंदर ही चेंज हो गया देखो पहले क्या था कबड़ी में कुछ नहीं था पहले कटोरियां चमच में बर्तम बगारे मिलते घर वाले डंड़ा वजाते थे क्योंकि कुछ मिलता नहीं था और हमारे इतना इसका खौप भी सब्सक्राइब नहीं था कि या जॉब बगार भी यह भी नहीं पता था पहले तो प्रोकबड़ी आने से इसमें सब कुछी बढ़ी आपको देखो जितने बीकबड़ी प्लेयर अपनी गाड़ी से हैं एक से गाड़ी है कपड़े अच्छे पैरते हैं पहले क्या था लिए दोसट चार सुरूपर टीशेट पहरे लिए पर अभी इस्टेंडर बहुत अप हो गया है प्रोकबड़ी हैं से हमारी जो रहने सहने का श्टाइल है बोलने चालने का जो है सिस्टम है सब जाद चेंज हो गया है पहले तो ऐसे यह यार आजा क्या है पर हर्ची मेंटेंड क प्रोकबड़ी में कोई एक ऐसी टीम जो आपको सबसे ज्यादा टफ लगती है प्रोकबड़ी में अच्छी होती है जिसके उपर जो है वी हो जाती है जो आपने उपर है वी जग है इस्टॉंग हो जाती है और आपका कोई फैबरेट डिफेंडर यह गाल मेरा सबसे मेटे संदीब गुल सईलेंड रहता है सांदीब धुलो क्या लड़का वी और वह सुनिल सील तने जागा डायल हो गए काफी मसूर हो वैसे संदी मुल स्पर जासे सीटक देख ऐ繼續 तो किसी भी छेत्रम के जाना हुआ उसमें आपको कड़ी में तो करना ही पड़ेगी, अगर आप प्रोग कपड़ी का फ्यूचर इतना अच्छा है कि बहुत जादा प्राइट है, किरिकिट के बाद अगर देखा जाए तो कपड़ी इसमें आप अपना ड्रीम पुरा कर सकते ह और बहुत ही एक किट किट कितने के आती है, पांसु छेसरोव एक किट बन जाती है, और घर में आप दालोटी खाकर के कबड़ी प्लेयर बन जाएंगे, तो यह है कि आपको इसमें कम से हम दो तीन घंटा प्रेक्टिश करनी पेड़ेगी, और जो भी रेडर है, और है, खा सबसे अच्छा यह है कि आप किसी को जैसा बनना चाहते हो, तो आप रेडर की स्किल देख सकते हो, क्या करता है, उसके आप पर प्रेक्टिस करें, तो यह ही कि आप जिसी भी छेत्रों जान चाहते हो, रेडर, और, डिपेंडर, तो उसमें आप वीडियो जेखिए, उसके सबसे कोई खास मुमेंट आपका रहा हो, खास मुमेंट तो वही था, जब दो जार चोदा में पहली पर कपड़ी होई थी और मैं बैस ट्रेटर में आया था वहां पर बढ़िया मेरा गेम हुआ था, तो सब जब पोस्टर वाई पोस्टर वाई उस टाइम मेरा मला की, लग में जब आपने कबड़ी स्टार्ट किया और यहां तक पहुंचने तक, इंडिया लेबल तक पहुंचने तक, आपको किन किन कठनाई को सामना करना पड़ा, एक्चुली मैं तो कभी कठनाई करनी नहीं पड़ी, क्योंकि मैं प्रक्टिस करता था, मेरा उपर वाणे बहुत अब पहुत जाएं कि तरह था, मुझे लगता है कि हर्याना थोड़ा ऐसा है जो कि प्लेट को भेशता है कि घर से बदर आधरे स्टेट जो है वो में लगता है कि इतना नहीं वेस्ते तो मेरे मेरे माबा बहुत पीटते थे पढ़ाई को लेके, वो इसलिए मैं बीच में हाई स्कूल होते ही मैं का आर्मी में बढ़ती हो जाएंगे स्टाइम आर्मी जादा खौफ रहता है इसकूल ग्रामीड में जादा आर्मी और फुलिस दो एका खौफ रहता है कभी यह तो सोचता ही नहीं कि मैं पढ़ लेक के आई पिस बनो आई एस बनो तो यह ज्यादा ह जादा होती थी जो कि प्रो कबड़ी आने के बाद यह सब कुछ भूल गया सब तो लेक आते हैं बहुत बड़ी बड़ी अपरोच आती है कि मेरे प्लेयर्स को ले लो मुझे ले लो तो यह बहुत अच्छा हो गया तो कबड़ी के बादा कौन सा दूसरा गेम हैसा जो आप पर अपने घर क्यotлом करते हैं जवानिया किसान जवानिया किसान कös तो आखिर जो हमारे नरे खिलडी हैं जो अभी केम स्टाट किया है या फिर वो कहीने कहीन मनोबल उनका घिर जाता है तो आप उनको क्या परेना देना चाहूंगे सकस होने तक देखो लाइफ में हमेशा आ पर बावन अब चलता रहता है तो कभी भी कभी नर्वस नहीं होना चाहिए अभले अगली टीम के लिए उनका बीव धुक्ताव रहे हैं मेरे भी दो आत पार रहे हैं अगर कोई आगर मैं कर सकता हो कोई को इस चीज को रख़कर दिमाग में चलोगा कि कोई ऐसा नहीं को ठाक क Chemical dari मेppen कि जा जाते हैं तो क्या दर्ना कि सोब्गे कि असके हैं कि आप करूं पर जितना आप हाड वक करोंगे कैना बर्ड का कि सब्सक्राइब हाट करेगा तो च्थ सेथा अपतना वीजी तो इस लेवल तो हर्टी सेटेगा इजी लेन चाहिए मैंच को कभी माइड प्रेशनी लेन चाहिए मैंच को कई ओ अचालीस मिन्ट का मुझा गना है तो पढ़ी नर्वस नियोगा और अच्छी परफॉंस रहें और आप जब आपका प्रो कबड़ी में आए या फिर आपने जब कबड़ी स्टार्ट किया तो किसी कबड़ी प्लेयर को देखकर आपको यह लगा था कि यह लगा था कि इस किलाडी तरह में बना चाहता हूं अच्छिए हमारे जिला विजनोर से कोई नेस्वन प्लेयर निए जब मैं खेलना स्टार्ट किया तो जब मैं वहां से निकला प्रो आई प्रो में ना के प्लेयर देखे जब कि उन से पहले और भी बहुत बड़ी बड़ी प्लेयर जो कि हमें बाद ने पर चला कि संजीव आल प्लेयान उनके टाइम कैसे रामबेर काफी जादा प्लेयर से जो हर्यान से कई सार्ट या करके ते कोई सार से पर जब मैं भी प्रोग बड़ी माया तो अजय ठागुल मेरा फेवरेट प्लेट है ठीक है तो सबसे जदा आपको मतलब कॉन सी टीम के की तरफ से खेलना चाह तो आखिर में कुछ आप हमारे दर्सकों कुछ कहना चाहोगे कि बस अपने भाई लगे रहो प्रक्टिस करो जिसी चेतर में हैं आप पढ़ाय में हो किसी वीडियो बनाओ गया खेलो अपने दिल से करो और अपना हाड़वक करो हमेशा आपको सक्सेस मिलेगी अले खिलाड करी कहीं है नहीं और इससे अच्छा केरियर भी कहीं नहीं है तो आप सब उसको सपोर्ट करिएगा और पढ़ाई से ज्यादा मुझे अगर किसी भी छेतर में हैं तो एक स्पोर्ट मैं है किसी चीज में आओ पैसे में पब्लिक सिटी में रोनाल्ड हो देख लो उससे कि 107 बहुत अच्छा है बहुत चलगा आप से मिल जाप ऐसी करते रहेगा और आपके वीडियो देखते हैं वह आपके कहीं ने कुछ ना कुछ उनके फाइदे की बात हैं ऐसे अच्छे प्लेट का उनको बताती हैं कि कैसे बना कैसे नहीं तो आपका बहुत अच्छा श्टाफ आप ऐसी आगे करते रहिएगा तो दोस्तो आज हमारे साथ उड़ते राहूल चोदरी और आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बैल का आइकन दबा लेना और वीडियो को लाइक करें वीडियो को शेयर जुरू कर देना, जा हिंद, जा बड़ी, जा भारत